रेडी स्टार्ट। आदरणीय सभापति महोदय, जैसा कि माननीय सदस्य जानते हैं, आजकल महानगरों में मादक पदार्थों का प्रयोग बढ़ता जा रहा है विराम। यह बीमारी दिन प्रतिदिन बढ़ती ही जा रही है विराम। यहाँ तक अब तो शिक्षा संस्थानों में भी मादक पदार्थों के बढ़ते हुए इस्तेमाल से भयानक समस्या पैदा हो गई है विराम। मेरा सरकार से निवेदन है कि इसके निदान के लिए युद्ध स्तर पर कार्य हो ताकि आज की युवा पीढ़ी इसके चंगुल से शीघ्र निकल सके विराम। मैं समाज के हर वर्ग से अपील करता हूँ कि वह सरकार का साथ दे ताकि समय रहते इस समस्या को हल किया जा सके ताकि यह मर्ज़ काबू के बाहर न निकलने पाए विराम। पहरा। आखिर मादक पदार्थों के सेवन के पीछे क्या कारण है, क्यों अधिक से अधिक हमारी युवा पीढ़ी इसकी ओर भागती नज़र आती है प्रश्न चिन्ह। मेरे विचार में इसका एकमात्र कारण यह है कि मादक पदार्थों का कारोबार सबसे पहले अधिक लाभदायक कारोबार है विराम। कुछ अंतर्राष्ट्रीय गिरोह विशेषकर अमेरिका में बैठे लोग मानव जाति पर यह घातक प्रहार कर रहे हैं विराम। यहाँ तक कि पंजाब में तनाव उत्पन्न करने के लिए भी मादक पदार्थों के तस्करों से मिले धन का प्रयोग किया जा रहा है विराम। पंजाब सीमा पर कुछ तस्करों को पकड़े जाने पर तथा उनसे पूछताछ करने पर इस तथ्य की पुष्टि भी हो चुकी है विराम। पैरा मेरा यह भी निवेदन है कि पुलिस व्यवस्था को इस संबंध में काफ़ी चौकस रहना चाहिए तथा वह मादक पदार्थों की मांग एवं पूर्ति की मात्रा पर कड़ी निगाह रखें विराम। कई लोग मादक पदार्थों के क्रय विक्रय में पुलिस की मिलीभगत की भी शिकायत करते हैं, जो किसी हद तक सही है, लेकिन शत प्रतिशत सही नहीं है विराम। दूसरी ओर वर्तमान कानून भी इस दिशा में काफ़ी सक्षम नहीं है विराम। सबसे ज़रूरी बात तो यह है कि लोगों में इसके प्रति जागृति पैदा की जाए ताकि नशीले पदार्थों के सेवन करने वाले नए मरीज़ न बनने पाएँ विराम। इसके साथ साथ इस बात का भी ख्याल रखा जाए कि जो व्यक्ति इनके सेवन के आदती बन चुके हैं, उनके इलाज की पूरी सुविधाएँ अस्पतालों में उपलब्ध कराई जाएँ विराम। अगर संभव हो तो इसके लिए अलग अस्पताल कायम किए जाएँ जहाँ पर उनकी इस आदत को छुड़ाया जाए और उन पर पूरी निगाह रखी जाए ताकि अस्पताल से चले जाने के बाद भी वे इस आदत के दोबारा न शिकार बनने पाए और एक अच्छा नागरिक बनकर अपना जीवन व्यतीत करें विराम। स्टॉप।